नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। बात करते हैं राजस्थान सूजस से, अक्टूबर 2022 की सूजस है और इसमें जो है अब इम्पोर्टेंट टॉपिक के रूप में हमारे आर्ट एंड कल्चर से संबंधित टॉपिक बनता है। देवी देवताओं के संदर्भ में टॉपिक आपको पता है ये। अब उसमें लोक संस्कृति में लोक विश्वास के संदर्भ में बात करेंगे देवताओं की। चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। चलिए, लोक विश्वास कुछ समय में ही नहीं बनते, इनके पीछे सदियों से चली आ रही परंपराओं का जुड़ाव होता है। प्राकृतिक आपदाओं, बीमारियों, महामारी, अकाल, दुर्घटना, मृत्यु आदि के संबंध में विश्व के प्रत्येक देश में तरह तरह के लोक विश्वास प्रचलित होते हैं। यह आवश्यक नहीं है कि उन विश्वासों का आधार वैज्ञानिक ही हो। अधिकांश लोक विश्वास पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहते हैं, उन्हें सत्य या सत्य की कसौटी पर नहीं कसा जाता। लोक विश्वासों की भाव भूमि तर्क की बजाय आस्था पर टिकी होती है। समय के साथ लोक विश्वास समाज द्वारा भुला दिए जाते हैं। राजस्थान के दक्षिण पश्चिम में स्थित जालोर जिले में लोक विश्वास व्यापक है। संपूर्ण राजस्थान के जालोर जिले में भी वीर पुरुषों को लोक देवता की तरह सम्मान दिया जाता है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं देवताओं के संदर्भ में गोगा जी के बारे में बात करते हैं। गोगा जी से शुरू करते हैं। कौन से? गोगा जी से शुरू करते हैं अपन। गोगा जी के संदर्भ में बात करेंगे। वीर गोगा बीकानेर के ददेरवा गांव को बसाने वाले चौहान वंश के क्षत्रिय थे। कौन से वंश से? चौहान वंश से। इनके बलिदान स्थित पर गोगा मेड़ी में प्रतिवर्ष भाद्रपद जो है, भाद्रपद की जो है नवमी है, उसको क्या लगता है? भाद्रपदी नवमी को क्या जो है बड़ा मेला भरता है। इस दिन गोरक्षार्थ प्राण उत्सर्ग करने वाले गोगा जी की अश्वारोही एवं भाला धारी योद्धा के प्रतीक के रूप में अथवा सर्प के प्रतीक के रूप में पूजा की जाती है। इनका पाषाणोत्कीर्ण सर्प मूर्ति युक्त स्थल जो है स्थल गांव में खेजड़ी वृक्ष के नीचे होता है। इनके संबंध में लोक जो लोकोक्ति प्रसिद्ध है, गांव गांव खेजड़ी ने गांव गांव गोगो, गांव गांव खेजड़ी ने गांव गांव गोगो। जब जब किसान खेतों में हल चलाना आरंभ करते हैं तब हल को हल चलाने वाले को नौ गांठों वाली गोगा जी की राखी बांधी जाती है, जिसे गोगा राखड़ी कहते हैं। इन्हें खीर, लापसी, चूरमा का सात्विक भोग चढ़ता है। ये आपके अब बात करते हैं, ये गोगा जी हो गए। अब चलते हैं आगे रामदेव जी के संदर्भ में, जिन्हें राम सफीर कहा जाता है। ये है हमारे रामदेव जी। एक बार हाथ जोड़ लीजिएगा। जय बाबा रे। चलिए शुरू करते हैं। रामदेव जी। रामदेव जी मुख्यतः राजस्थान तथा गुजरात में पूजे जाते हैं, किंतु अन्य प्रांतों में भी इनके मंदिर एवं थान मिलते हैं।
रामदेव जी दिल्ली के तंवर अनंगपाल के वंशज और मारवाड़ के जुंजाल गांव के निवासी हैं सत्यवादी वीर थे। इनकी माता का नाम था मेणादे, पिता का नाम क्या था? अजमाल था। मेणादे रा लाल, रानी नेतल रा बरतार, अजमल जी रा कंवर है ना। तो मेणादे क्या हो गई इनकी माता हो गई, पिता का नाम अजमाल था। जन्म तेरह सौ बावन में हुआ, ठीक है। जन्म कब हुआ? तेरह सौ बावन में जन्म होता है। ये मल्लीनाथ जी के समकालीन थे। इन्होंने बाल्यावस्था में अपने पराक्रम का परिचय देकर मल्लीनाथ जी से पोकरण की जागीर प्राप्त की थी। रामदेव जी ने जो है भैरव नामक दुष्ट को मारकर लोगों की रक्षा की, जिसने पोकरण तथा आसपास के गांव उजाड़ दिए थे। इससे इनका नाम दूर दूर तक फैल गया। इनके मुख्य स्थान रामदेवरा में प्रतिवर्ष भाद्र मास में जो है प्रदेश का सबसे बड़ा मेला लगता है, जिसमें भाग लेने के लिए राजस्थान, गुजरात और अन्य प्रांतों के लोग प्रतिवर्ष आते हैं। लाखों श्रद्धालु पैदल ही रुणेचा की यात्रा करके अपनी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। रामदेवरा में इनके पुजारी तंवर राजपूत होते हैं। दुष्काल में रामदेव जी का कपड़े का घोड़ा कंधे पर <clears throat> लेकर दूर दूर तक यात्रा करते हैं और आजीविका एकत्रित करते हैं। इन्हें चूरमा, मिठाई, दूध, नारियल, धूप चढ़ता है। भाद्रपद माह में पूरे महीने <clears throat> Ramdev ji के भजन कीर्तन तथा रात्रि जागरण होते हैं। इनके प्रतीक चिन्ह के रूप में गांव में प्राय किसी वृक्ष के नीचे चबूतरे पर खुले ताक में पगले यानी कि जो पद चिन्ह होता है स्थापित किए जाते हैं। वृक्षों पर पद चिन्हों से युक्त श्वेत ध्वजा फहराई जाती है। इनके पूजा स्थल को रामदेव जी का थान कहते हैं। इनका फूल यानी कि चांदी अथवा सोने के पत्रे पर उत्कीर्ण रामदेव जी की अश्वारोही मूर्ति होती है। लोग गले में पहनते हैं। लोक विश्वास में इन्हें सर्व सिद्धिदाता, सद्बुद्धि और कामन कामना पूर्वक जो है देवता इनको माना <clears throat> जाता है। आगे बात करते हैं हड़बू जी की। वीर हड़बू जी नागौर परगने की भुंडेल जागीर के राजा सांकला के पुत्र थे और राव जोधा जी के ये समकालीन थे। पिता के देहांत के बाद ये फलोदी में रहने लगे और तथा रामदेव जी की प्रेरणा से इन्होंने अस्त्र शस्त्र त्याग कर उनके गुरु बालीनाथ से क्या ली, दीक्षा ली। जोधा जी ने इन्हें बंगटी गांव अर्पण कर, कौन सा गांव? बेंकटी जो गांव है, बेंकटी गांव जोधा जी ने अर्पण किया और इनके प्रति अपनी श्रद्धा का परिचय दिया। ये रामदेव जी के मौसी के बेटे थे। पाबू जी की बात करते हैं अगले पाबू जी। इनका जन्म फलोदी तहसील के कोलूमंड गांव में बारह सौ उनचालीस में हुआ। धांधल जी राठौड़ के यहाँ हुआ था। ये बाल्यावस्था से ही बड़े पराक्रम जो है पराक्रमी थे। पाबू जी ने आना बघेला के यहाँ से भागकर आए सात थोरी भाइयों को शरण दी थी। आना बघेला के यहाँ से भागे थे सात थोरी <clears throat> भाइयों थे, भाइयों थे ये भाई थे थोरी भाई। पाबू जी का विवाह अमरकोट के राजा सूरजमल सोडा की पुत्री से हुआ था। विवाह के तुरंत बाद उनके प्रतिद्वंदी बहनोई जायल के राजा था जिंदराव खींची ने पूर्व बेर पहले यानी पहले से कोई दुश्मनी थी, इसके कारण देवली चारणी की गायों को घेर लिया। देवल ने पाबूजी से गायें छुड़ाने की प्रार्थना की। कड़े संघर्ष में जो है पाबूजी यानी कि बारह सौ छिहत्तर में अपने साथियों सहित वीरगति को प्राप्त हुए। इनका प्रतीक चिन्ह हाथ में भाला लिए अश्वारोही के रूप में प्रचलित हैं। इन्हें ऊँटों के देवता के रूप में पूजा जाता है और ग्रामीण जनमानस में इन्हें लक्ष्मण जी का अवतार माना जाता है। अगले हैं मलीनाथ जी। मलीनाथ जी का जन्म तेरह सौ अट्ठावन में मारवाड़ के राव सलका राठौड़ के यहाँ हुआ। पिता की मृत्यु के बाद ये अपने चाचा कानड़ देव के यहाँ महुआ में रहने लगे। कालांतर में कानड़ देव के छोटे भाई त्रिभुवनसी को जालोर के पठान शासक की सहायता से पदच्युत कर <clears throat> तेरह सौ चौंतीस में महुए का स्वामी, जो महुए थे उनका स्वामी बन गए। तेरह सौ अठहत्तर में मलीनाथ जी ने आक्रमणकारियों के तेरह दलों को मार भगाया। इससे इनका मान बहुत अधिक बढ़ गया। इस संबंध में एक लोकोक्ति कही जाती है, लोकोक्ति कही जाती है, ठीक है, लोकोक्ति पढ़िए मलीनाथ जी के संदर्भ में याद रखिए। तेरह तुंगा भांगिया माले सलखानी, तेरह तुंगा भांगिया माले सलखानी। इन्होंने अपने भतीजे चूंडा राठौड़ को मंडोर और नागौर जीतने में सहायता दी। इन्होंने अपने कुल के लोगों को सिवाना, खेड़ और ओसिया की जागीर दी, जागीरें भी दी। मलीनाथ जी की रानी रूपादे भगवान की बड़ी भक्त थी। उन, उसने थारू मेघवाल नामक व्यक्ति को अपना गुरु बनाया, जो भगवान का बड़ा भक्त था। जालोर जिले की आहोर तहसील में डोडायावली गांव के पास मलीनाथ जी का प्रसिद्ध मंदिर है। जहाँ आहोर तहसील में, जो जालोर में आहोर तहसील है, वहाँ डोडायावली गांव में इनका एक बड़ा मंदिर बाड़मेर जिले के तिलवाड़ा गांव में है, जहाँ चैत्र मास में मेला लगता है। इन्हें केसर चढ़ता है। मामा जी, मामा जी वीर पुरुष को लोक देवता की तरह पूजा जाता है। मामा जी की बात करते हैं। मामा जी वीर पुरुष को जो है लोक देवता की तरह पूजा जाता है। जालोर जिले में स्थान स्थान पर मामा जी के थान बने हुए हैं। मामा जी के थान बने हुए हैं। मामा जी की बड़ी भारी मान्यता है। जो लोग, जो वीर पुरुष गायों और स्त्रियों की रक्षा करते हुए वीर गति को प्राप्त हुए, इन्होंने मामा जी, इन्हें मामा जी कहकर उनके स्थान बना दिए और मामा जी के थान कहलाते हैं। इन्हें मिट्टी के घोड़े भेंट स्वरूप चढ़ाया जाता है। झुंझार जी, कौन से झार जी हैं? झुंझार जी। झुंझार जी भी मामा जी की भांति गोवों, स्त्रियों, बच्चों तथा असहाय लोगों की रक्षा करते हुए अपने प्राण गंवा देने वाले जुझारू वीर हैं। इन्हें लोक आस्था ने ग्राम देवता का जो है सम्मान देकर उनके स्थान पर स्थापित कर दिए। यहाँ भी ग्रामीण पूजा अर्चना करते हैं लोग। वीर बाबजी, वीर बाबजी, ये वीर बाबजी के थान उज्जैनी वीर के थान भी कहलाते हैं। थावला गांव में, पुष्कर थावला है ना, गांव में तथा जालोर नगर में तिलक द्वार के अंदर भी उज्जैनी वीर का थान बना हुआ है। इनका पुजारी भोपा कहलाता है। भोपा। खेतला जी की बात करते हैं। मारवाड़ में कहावत है, आंधे में देवी देवता, आंधे में खेतला, आंधे सॉरी आधे में देवी देवता, आधे में खेतला।
अर्थात लोक देवता में खेतला का स्थान सबसे ऊपर है। वस्तुतः यह क्षेत्रपाल और इसके मुख्य ग्राम देवता कहा जा सकता है। इन्हें जगदम्बा का पुत्र माना जाता है। गेहूं की गुगरी, गुड़, आटे, घी की मातर और नारियल की चटकों का प्रसाद चढ़ाया जाता है। गांव के लोग अपने नवजात शिशुओं के पाँच साल तक चोटी रखते हैं, जिसे ननिहाल में उतारा जाता है। इस अवसर पर माता अपने बच्चे को खेतला जी के थान पर ले जाती है और बाल उतरवाती है। इसे खेतला उतारना कहते हैं। ये बात थी लोक देवता के संदर्भ में। वीडियो कैसा था ज़रूर बताएं, अपना कमेंट भी दीजिएगा, साथ में चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। प्यार बनाए रखें। नमस्कार।